हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम बात करने वाले हैं कि IGNOU से जुड़ा हुआ अगर कोई हमें डाउट है, कोई क्वेरी है, कुछ पूछना है, कुछ प्रॉब्लम है, तो हम कैसे अपना क्लियर कर सकते हैं डाउट को, प्रॉब्लम को, जो भी चीज़ें हैं हम कैसे पूछ सकते हैं। तो एक ऑप्शन तो ये है कि मैं ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपके लिए अवेलेबल हूँ, हमारे The E Nub channel को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में सभी social media platform के लिंक्स दिए हुए हैं, वहाँ से भी डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। बट अगर मैं किसी कंडीशन में अवेलेबल नहीं हूँ तब क्या करें? तो दोस्तों एक ऑप्शन है जो बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता नहीं होता है, IGNOU डायरेक्टली प्रोवाइड करता है। ऑप्शन क्या क्या है, मैं सभी चीज़ों के बारे में बात करूंगा कि कॉन्टैक्ट कैसे कर सकते हैं IGNOU को। तो सबसे पहले दोस्तों एक ऑप्शन जो सबसे ज़्यादा यूजफुल होता है, यहाँ पे इनरोल स्टूडेंट करके ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, IGNOU के ऑफिशियल पेज पे हूँ मैं इस समय। यहाँ पे जैसे ही अपना इनरोलमेंट नंबर डालकर और अपना डेट ऑफ बर्थ और अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करके लॉगिन करोगे तो आपका एक प्रोफाइल पेज खुल जाएगा जहां पर आपकी डिटेल मेंशन रहती है कि ये आपका नाम है, एड्रेस है, ठीक है, आपके सब्जेक्ट्स ये हैं, आप इस ईयर में हो, सब कुछ पूरा डिटेल मेंशन रहता है। वहीं पे नीचे में आपको राइट हैंड साइड की तरफ में गिव अवेयर करके ऑप्शन मिलता है, जहां पे क्वेरी, जो भी आपकी डाउट्स हैं, जो भी कंफ्यूजन है, किसी भी चीज़ से रिलेटेड आप वहां पे डायरेक्टली पूछ सकते हो। कैसे पूछोगे? तो क्वेरी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक नया पेज खुल जाता है। नया पेज खुलने के बाद आपको अपना नाम डालना है, जो भी आपकी क्वेरी है, जिस तरह के भी क्वेश्चंस हैं वो आपको वहाँ पे डालना है। अगर फीस से रिलेटेड क्वेश्चन है तो फीस डालोगे, Admission से है तो Admission डालोगे, न्यू रजिस्ट्रेशन से है, जो भी चीज़ें हैं, असाइनमेंट से है, असाइनमेंट के नंबर से है, मार्क्स से है, Result से है, ठीक है, आपको दोबारा Exam देना है, किसी चीज़ से भी, किसी भी चीज़ से रिलेटेड, IGNOU से रिलेटेड जो भी डाउट्स हैं वहाँ पे आप अपना सेलेक्ट कर सकते हो। सेलेक्ट करने के बाद अपना डाउट को डिस्क्राइब करोगे कि हाँ ये मेरी प्रॉब्लम है। उसके बाद में अपना मेल आईडी डालकर उसको सेंड कर दोगे। वो एक तरह से हॉट मेल की तरह काम करता है, ठीक है, जल्दी से जल्दी रिप्लाई देना होता है और IGNOU के थ्रू आपको मेल के जरिए ही रिप्लाई आ जाएगा कि ये आपका डाउट का सॉल्यूशन ये है, आपको वो सॉल्व कर देंगे। पहला ऑप्शन ये है और इजी ऑप्शन है। दूसरा ये ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है कॉन्टैक्ट अस। IGNOU के अगर ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस का एक आपको टैब मिल जाएगा। वहाँ पे जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो एक पूरा IGNOU के अंदर में एम एस वर्ड का पूरा एक आपको खाका मिल जाएगा, मतलब एक पीडीएफ मिल जाएगा, जहाँ पे IGNOU से आप कांटेक्ट कैसे कर सकते हो उसका पूरा ब्यौरा रहता है। दो पेज का कॉन्टैक्ट है, जैसे IGNOU का टेलीफोन नंबर, डायरेक्ट आपको टेलीफोन करके बात करना है तो ये टेलीफोन नंबर हो गया। स्टूडेंट सर्विस सेंटर, जो भी स्टूडेंट्स के रिलेटेड डाउट है, क्वेरी है, वो डायरेक्टली ये दो नंबर दिए हुए हैं, इन पे आप बात कर सकते हो, ठीक है। और भी अगर मान लो आपकी बुक से रिलेटेड कोई डाउट है, मटेरियल डिवीजन का जो आपकी बुक्स पब्लिकेशन हाउस है जो मैदानगढ़ी IGNOU के अंदर में पड़ता है, दिल्ली के अंदर में साकेत, तो अगर उससे रिलेटेड कोई डाउट है तो वहाँ पे आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हो, ठीक है। अगर मान लो कोई सर्टिफिकेट प्रोग्राम आप कर रहे हो या डिप्लोमा प्रोग्राम कर रहे हो या बैचलर प्रोग्राम कर रहे हो या मास्टर प्रोग्राम कर रहे हो, उससे रिलेटेड कोई डाउट है तो यहाँ पे अलग अलग नंबर्स जारी किए गए हैं, उनके ऊपर आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, कन्फ्यूजन है किसी एंट्रेंस टेस्ट के टेस्ट को लेकर, वेरिफिकेशन को लेकर, कोई प्रोजेक्ट को लेकर, ठीक है, किसी तरह के मार्क्स को लेकर, आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो, ठीक है। ये सारे नंबर दिए रहते हैं।
और लोगों को पता नहीं होता कि ये कैसे हैं। ये दिल्ली का ही नहीं, ऑल ओवर इंडिया के अंदर में जो भी इनके रीजनल सेंटर्स हैं, जैसे आप देखोगे भोपाल का हो गया, क्या होगा, ठीक है, भोपाल का रीजनल, रीजनल सेंटर, उसका फ़ोन नंबर पूरा दिया हुआ है, मुंबई का क्या है, नागपुर का क्या है, नोएडा का क्या है, ठीक है, पटना का क्या है। तो जो भी आपका रीजनल सेंटर जो भी आपका पड़ता है उसके हिसाब से आप पूरे ऑल ओवर इंडिया का कॉन्टैक्ट यहाँ पे लिस्ट दे सकते हो और डायरेक्टली आप कॉन्टैक्ट करके अपना डाउट सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। ये भी जो लिस्ट है मैं आपको जो Telegram का ग्रुप है उसमें डाल दूंगा, आप Telegram का ग्रुप डिस्क्रिप्शन से Join करके आप अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। तो ये दूसरा रास्ता हो गया जो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, कि किस तरह से हम अपना डाउट IGNOU से सॉल्व कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कैसे कर सकते हैं IGNOU से। एक तीसरा रास्ता और यूजफुल रास्ता है, तीसरा रास्ता ट्विटर के थ्रू है। जो भी स्टूडेंट्स ट्विटर यूज़ करते हैं वो डायरेक्टली ट्विटर पे भी IGNOU को कॉन्टैक्ट करके आप अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। ट्विटर पे भी IGNOU बहुत जल्दी रिप्लाई करता है, ठीक है। उसमें रिप्लाई करने का क्या मतलब है कि ट्विटर पे आप अपना आईडी नॉर्मली बने रखी है, तो जो भी आपकी डाउट है आप वहाँ पे लिखो, IGNOU को टैग करते हुए, IGNOU को उसमें मेंशन करते हुए, ठीक है, IGNOU के ऑफिशियल आईडी को मेंशन करते हुए आप वहाँ पे क्वेश्चन पूछो और IGNOU फटाफट रिप्लाई करेगा। IGNOU का रिप्लाई करने के लिए एक अलग डिवीजन का वहाँ पे बना रखा है, अलग आईडी बनी हुई है जो IGNOU रिप्लाई करता है, ठीक है। और अलग अलग जो भी असाइनमेंट से रिलेटेड जो भी जिस भी चीज़ तरह का डाउट हो, ए टू जेड क्वेरी आपकी वहाँ पर भी सॉल्व कर दी जाती है। मैं उन रास्तों को बता रहा हूँ दोस्तों जहाँ पे आप कांटेक्ट करोगे तो जल्दी जल्दी रिप्लाई आएगा और आपका डाउट सॉल्व होगा, क्वेरी आपकी क्लियर होगी, जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। ऐसे रास्ते नहीं कि हैं तो बनाए हुए पर वो रास्ते बंद है, वो काम का ही नहीं है किसी तरह का, ठीक है। एक इंसिडेंट मैं बताना चाहूँगा, Delhi University के अंदर में जब मैं पढ़ा रहा था पहले, तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बताई गई थी कि इस तरह से आप मेल कर सकते हो, ये कर सकते हो, पर रिप्लाई आना मतलब आप ये मान लो ना रेगिस्तान के अंदर में जाकर पानी की बूंद खोजने जैसी होती है कि पानी की बूंद मिलने जैसा, ठीक है, उनका रिप्लाई की तरह, ठीक है। तो ये इस तरह से चीज़ें थी, पर IGNOU के अंदर में ये नहीं है, तो आप यहाँ पे अपना डाउट सॉल्व कर सकते हैं। अगर कोई और भी डाउट्स हैं तो डायरेक्टली मुझसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन में हमेशा अवेलेबल हूँ आपके लिए। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और इस तरह की और भी वीडियोस अब IGNOU की आपको यहाँ पे मिलती रहेंगी। तो फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Bye bye, take care, all the best.